ताज महोत्सव में जहां एक ओर कला, संस्कृति, साहित्य और व्यंजनों के स्वाद का जायका देखने को मिल रहा है, वहीं दूसरी ओर यहां एक टीम टेलीस्कोप के माध्यम से धरती से ब्रह्मांड के ग्रहों को दिखा रहे हैं।
नमस्कार दर्शकों, स्वागत है आप सभी का ताज महोत्सव में और आपके साथ मैं हूं अदीबा कामिल। जी हाँ, ये वो एक ऐतिहासिक कार्यक्रम है जिसका आयोजन ताज नगरी में हर वर्ष होता है और ताज महोत्सव में आकर एक और जहां आपको पूरे भारत की संस्कृति की झलक देखने को मिलती है, वहीं कई अ, पूरे देश से लोग आकर अपनी कला का प्रदर्शन भी करते हैं। और बात अगर हम करते हैं ताज महोत्सव की, तो ताज महोत्सव में जब आप आते हैं तो भारतीय संस्कृति की पूरी झलक तो आप देखते ही हैं, लेकिन ताज महोत्सव में इस बार कुछ एक ऐसी खास चीज़ है कि ना केवल आप पूरे भारत के बल्कि पूरे ब्रह्मांड के दर्शन कर सकते हैं। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं डीप स्पेस लैब के द्वारा लगाए गए एक ऐसे टेलीस्कोप की जिसके माध्यम से यहाँ पर जो उनके टेक्नीशियंस मौजूद हैं वो हमें दर्शन करा रहे हैं हमारे कई सारे ब्रह्मांड में मौजूद अ, जो प्लैनेट्स हैं उनके, जिसमें से अगर हम बात करें वीनस की, सैटर्न की या फिर स्टार्स की, अगर तारों की बात करते हैं तो तारे भी आप यहीं ज़मीन पर बैठकर देख सकते हैं। इनके जो टेक्नीशियंस हैं उनके साथ में बात करते हैं कि आखिर कैसे संभव हो पाया है ये। सर, मैं आपसे जानना चाहूँगी, आपने नासा की जो यूनिफॉर्म है वो भी पहन रखी है और जो मैं आपका अ, एक स्पेस लैब देख रही हूँ, अनंता डीप स्पेस लैब का, जिसकी टैगलाइन आपने दी है stars are not so far, यानी कि तारे हमसे दूर नहीं हैं। ताज महोत्सव में जब हम आते हैं भारतीय संस्कृति की झलक तो देखते थे, आप तो यहाँ पर ज़मीन पर बैठे हुए हमें ब्रह्मांड के दर्शन करा रहे हैं।
अभी तक ये नॉर्मल पर्सन एक मीडियम फैमिली के लिए या नॉर्मल पर्सन के लिए क्या है कि ये अपॉर्चुनिटी उनके लिए नहीं है। ये सिर्फ अपॉर्चुनिटी सिर्फ साइंटिस्ट या जो रिसर्च करते हैं उनके लिए पॉसिबिलिटी, लेकिन अब ये पॉसिबिलिटी हम आम पब्लिक के लिए लेके आए हैं कि जो घर घर हमारा एक संदेश है, जैसे मोदी जी संदेश देते हैं तो घर घर एजुकेशन पहुँचाएँ, साइंस के बारे में नॉलेज दें, जिसको आज कोई बच्चा क्लिक करे और एक कुछ नया आविष्कार या कुछ नई खोज करे। क्योंकि एक कोई भी बड़ा आदमी तब बन पाता है जब उसके घर के अंदर आप देखोगे ना कि गैरेज में या घर के अंदर कुछ लैब होती है, वही आदमी आजकल बड़ा बन पाता है। तो अब एक नई चीज़ लाए, कॉन्सेप्ट लेके आए हैं कि घर घर एक कोई साइंस में जाएँ, कुछ नया आविष्कार करें, छोटे से लेकर वो बच्चा वैज्ञानिक बने और हमारे भारत की तरक्की को करे। तो हमारा एक उद्देश्य ये है।
अ, मैं आपसे एक चीज़ जानना चाहूँगी, आपने जिस तरीके से बताया कि यहाँ पर हम इस टेलीस्कोप के माध्यम से वीनस को देख सकते हैं, तारों को देख सकते हैं अपनी इन आंखों से डायरेक्टली, तो कैसे संभव हो पाया है, क्या टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल इस स्पेस लैब के अंदर आपने किया है?
ये इसको एक्चुअली में काफ़ी बड़े माध्यम से बनाई गई है, जिसमें हमारे अमित कौशिक जी साइंटिस्ट हैं, आईआईटी से पास हैं, तो ये अमेरिका गए हैं, नासा में इन्होंने ट्रेनिंग भी ली है, तो उनके माध्यम से हमने पूरी योजना बनाई है और इस तरह को पॉसिबिलिटी कर पाई है कि हम इस तरह की वो चीज़ लेके आ पाएँ जो एक टेलीस्कोप इस तरह का बना पाएँ जो एक आम पब्लिक को भी दिखा सके।
बिल्कुल, और आपने भी नासा की कॉस्ट्यूम पहनी हुई है, नासा आपका किस मकसद से जाना हुआ और वहाँ पर आपका एक्सपीरियंस कैसा रहा, आपसे जानना चाहेंगे।
एक्चुअली में नासा का जो ये है, जो हमने ड्रेस भी पहनी है वो इसलिए है क्योंकि नासा एक फेमस ब्रांड है, मतलब एक फेमस रिसर्च सेंटर है जो घर घर जाना जाता है। अब आपने भी नासा का नाम लेके एकदम क्लिक करता है तो एक पॉइंट ऑफ व्यू से कोई भी नासा का देखे तो क्लिक कर जाएगा कि यहाँ पे क्या चीज़ हो रही है वो।
बिल्कुल
तो एक नॉर्मल पर्सन भी जो ना जान पाए वो नासा के नाम से जान पाएगा कि यहाँ पे हो क्या चीज़ रहा है।
बिल्कुल। तो दर्शकों, मैंने आपको जिस तरीके से बताया कि ताज महोत्सव में न केवल भारतीय संस्कृति की झलक आपको देखने को मिलेगी, बल्कि यहाँ पर आकर आप पूरे ब्रह्मांड के दर्शन कर सकते हैं। और जिस तरीके से अगर हम पीछे पोस्टर की बात करें तो उस पर लिखा हुआ है कि यहाँ पर आकर आप जुपिटर को भी देख सकते हैं, सैटर्न उसके रिंग्स के साथ देख सकते हैं, मंगल के दर्शन आप कर सकते हैं, साथ ही साथ वीनस एक और प्लानट होता है उसके दर्शन तो बहुत ईजिली आप कर सकते हैं। इसके जो फाउंडर हैं, जो ये स्पेस लैब की जो मशीन जो है, टेलीस्कोप जो है, उसके फाउंडर हमारे साथ में अमित कौशिक जी हैं। उनके साथ में बात करते हैं कि उनका इस बारे में क्या कहना है। अमित जी, मैं आपसे जानना चाहूँगी, बात करते हैं भारतीय कला की, भारतीय संस्कृति की, तो ताज महोत्सव में देखने को मिलती थी, लेकिन आज तो आप यहाँ आने वाले लोगों को ब्रह्मांड के दर्शन करा रहे हैं, क्या कहना चाहेंगे इस पर?
बेसिकली हमारा पर्पस यहाँ पर आने का यही था कि लोग भारतीय संस्कृति के साथ साथ विज्ञान ने कितनी तरक्की कर ली है उसका भी एक नज़ारा देख पाएँ। अभी तक जो चीज़ें लोगों ने बुक्स में पढ़ी हैं केवल उन पर उनका बिलीफ सिस्टम स्ट्रॉन्ग हो जाता है ये देखने के बाद कि प्रैक्टिकली वो ऑब्जर्व भी की जा सकती हैं। अगर आपने सैटर्न के बारे में पढ़ा है, सैटर्न के रिंग्स के बारे में पढ़ा है, वो रिंग आपने कभी देखे नहीं है अगर लाइफ में, और कोई आपको इस तरह से दिखा दे इस तरह के सेटअप से, तो आपका बिलीफ सिस्टम बुक्स पर बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हो जाता है। तो जो भी आप पढ़ते हैं उस पर आपका विश्वास बनता है। इससे क्या होता है कि एक साइंटिफिक एप्टीट्यूड भी डेवलप होता है आम लोगों के बीच में। तो हमने यहाँ पर उस तरह के टेलीस्कोप लगाए हैं जिनसे कि ब्रह्मांड के वो अद्भुत रहस्य यहाँ इवन जो जहाँ से लाइट को आने में, प्रकाश को आने में चौदह सौ साल लग जाते हैं, पच्चीस लाख साल लग जाते हैं, उतनी दूर की ऑब्जेक्ट भी आप यहाँ से देख सकते हैं। तो अपने आप में एक तरह का अद्भुत नज़ारा है ये।
बिल्कुल। तो दर्शकों, अब हमने इनकी बातें तो सुन ली, इस अगर हम बात करें टेलीस्कोप की, इसको देख भी लिया है, लेकिन इसमें से क्या वीनस वाकई में नजर आ रहा है वो एक झलक देख लेते हैं। क्या बात है दर्शकों, और भारतीय संस्कृति कला के दर्शन के साथ साथ वाकई में आप यहाँ पर आकर वीनस के दर्शन तो ज़रूर कर सकते हैं, क्योंकि मैंने अभी जो इनका अनंता डीप स्पेस लैब का जो टेलीस्कोप लगा हुआ है उससे वीनस के दर्शन किए। तो मैं आप सभी को कहना चाहूँगी कि आप जब कभी भी ताज महोत्सव आ रहे हैं तो यहाँ पर आना ना भूलें, क्योंकि आप यहाँ पर आने के बाद में भारतीय संस्कृति का जो अनूठा संगम इस महोत्सव में होता है वो देखने के साथ साथ पूरे ब्रह्मांड के दर्शन भी कर सकते हैं। कैमरा पर्सन राहुल शांत के साथ अदीबा कामिल, sea news agra.